बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Professional तरीके से बीफ कढ़ाई कैसे बनती है वो आज मैं आपको बताऊंगी, आप वीडियो एंड तक देखिएगा। इसके दो स्टेप हैं। सबसे पहले हमने एक कुकर ले लिया, उसके अंदर मैंने एक किलो गोश्त बीफ का डाल दिया है। इसके अंदर बोनलेस भी है और हड्डी वाला भी है। हड्डी के साथ बनाएंगे तो थोड़ी सी रिच इसकी ग्रेवी बनेगी। इसके अंदर मैंने एक लार्ज साइज़ की प्याज शामिल कर दी है। अगर चिकन की बनाएं तो इसके अंदर प्याज नहीं शामिल करते, लेकिन बीफ की और मटन की बनाएं तो इसके अंदर प्याज लाजमी जाती है। वन टेबल स्पून या टू टे, टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल किया और वन टीस्पून नमक शामिल कर दिया मैंने इसके अंदर। तीन कप मैंने पानी के शामिल कर दिया। इसको मैं कुकर में बना रही हूँ तो इसको मैं तकरीबन नब्बे परसेंट तक गलाने तक इसको मैं पका लूँगी। दस परसेंट हमने इसको कच्चा छोड़ना क्योंकि हमने फिर इसका दूसरा स्टेप भी करना है। और ये देखें नब्बे परसेंट तक मैंने इसको बीफ को गला लिया। ये देखें, बस इसको हम कढ़ाई में शाम, शामिल कर देते हैं, यानी शिफ्ट कर देते हैं। तो इसका ये दूसरा स्टेप है। इसके अंदर यखनी भी थी थोड़ी सी, वो भी मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। अब चार अदद मेरे पास टमाटर हैं, इसको मैंने दो हिस्सों में कर लिया, एक टमाटर के दो हिस्से कर दिए, उसको मैंने ऐसे उल्टा करके कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। चूल्हा मैंने जला दिया। इसको हम ढककर इतनी देर तक पकाएंगे कि टमाटर जो है वो हमारे सॉफ्ट हो जाएं। ये देखें टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। इसकी हम ऊपर से छिलका आराम से उतार देंगे। बस अब इनको हमने हाई फ्लेम के ऊपर बहुत अच्छी तरह टमाटर को मैश कर लेना और जितनी भी यखनी है वो भी सारी खुश्क कर लेनी है हमने। फ्लेम हमने हाई रखनी है। और ये देखें काफ़ी हद तक टमाटर इसके मैश हो चुके हैं और जितनी यखनी थी वो भी सारी ख़त्म हो चुकी है। अब हमने इसके अंदर आधा कप ऑयल का शामिल करना है और साथ ही वन टीस्पून लाल मिर्चों का शामिल कर देना है। यह हस्ब ज़ायका आप डाल सकते हैं। जब हमने गोश्त उबाला था तो उसके साथ ही बोटी जो होती है वो ज़रा सख्त सी हो जाती है। जब अब हम ऑयल डालेंगे तो ऑयल के साथ जब हम इसको भूनेंगे तो बोटी नरम हो जाएगी। बहुत अच्छी तरह हमने इसको भून लिया और ऑयल बाहर निकल आया। अब हमने इसके अंदर एक कप दही का शामिल कर दिया और दही को मैंने फेंटा नहीं था क्योंकि जब हम इसकी ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो जाएगी तो ये दानेदार इसकी मसाला तैयार होगा। इसके साथ ही हम खुशबू के लिए वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर शामिल करेंगे। अब दोबारा हमने इसको अच्छी तरह भूनना है क्योंकि दही शामिल किया है तो दही ने भी अपना पानी छोड़ना है। दोबारा हमने ऑयल अलहदा होने तक इसको अच्छी तरह हमने भूनना है। अब हमने एंड में इसके अंदर कुटी हुई काली मिर्च शामिल करनी है, पीसी हुई शामिल नहीं करनी वरना इसका रंग ख़राब हो जाएगा। बस इसका चूल्हा बंद कर देते हैं और इसकी आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। थोड़ी सी मैंने जूलियन अदरक इसके अंदर शामिल कर दिया और हरी मिर्चें जितनी आपको पसंद है। ये है जी इसकी फ़ाइनल लुक। कितनी ज़बरदस्त ये कढ़ाई बनी थी, लाजमी इसको ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। हो सके तो मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।